हेलो फ्रेम कैसे हैं आप सब उमीद करती हूं आप खेरियस से होंगे घर का पका में आज हम बनाने जा रहे हैं मोस्ट फेवरेट लेमन सोड़ा बनाना बहुत ही असान है यह बच्चे और बड़ों को सबी को पिसंद आता है मेरा तो यह बहुत ही फेवरेट है मार्किर से कि अकरण आप कलिए का लेमन सोड़ा बनाने के लिए हमें किन चीजों की ज़रूरत है और इसे को कैसे बनाया जाता है लैमन सोड़ा बनाने के लिए हम सबसे पहले इसका मसाला करें गय regional peopleam इसके अंदर शामल करेंगे हम वन टी स्पून जीरा इसको अच्छा सा ड्राय रोट करेंगे हम यहां पर इसको अच्छा सा हम बूल लेंगे साथ ही इसमें जाएगे हाफ टी स्पून अजवाइन इन दोनों चीजों को अच्छा सा भून के ड्राय रोस्ट करके इसको हम पीस लेंगे इतना बरीक पीसेंगे कि यह बिल्कुल पाउडर हो जाएगे कि यहां पर हम फ्लेम इसका करते हैं और इसको यहां पर हम ठंडा करेंगे और फिर इसका फाइन पाउडर पीस लेंगे चलें यह ठंडा हो गया इसको हम इसमें शामिल करते हैं और इसको अच्छा सा पीस लेते हैं फाइन पाउडर चलें यह हमारा फाइन पाउडर रेडी हो गया इसको हम प्लेर में निकाल लेते हैं साथ ही इसमें हम शामिल करेंगे वन टी स्पून ब्लैक पेपर पाउडर फाइन पिसा हुआ साथ ही इसमें जाएगा हाफ टी स्पून सादा नमक साथ ही इसमें जाएगा वन टी स्पून काला नमक चलें इन सब चीजों को हम अच्छा सा मिक्स करेंगे मसाला रेडी होगे इसमें हम इसको एर टाइप जार में भरके अच्छा सा मिक्स कर लेंगे इसको अच्छा सा बन करेंगे और इसको हम यहां भी मिक्स कर लेंगे लेमन सोडा बनाने के लिए हम मग में शामिल करेंगे ज्यादा सारी बरक चूरा की हुई इसमें भी इसमें शामिल करेंगे हम वन बाइफोर टी स्पून मसाला जो हमने बनाया था साथी इसमें हम शामिल करेंगे टू टेबल स्पून लेमन जूस इसमें टू टेबल स्पून इसमें साथ ही शामिल करेंगे हम हनी वंटी स्पून और इसमें जाएगी यक ठंडी स्प्राइट इसमें भी ऐसे शामिल कर देंगे इसमें बर्फ ज्यादा शामिल होती है यक ठंडा ठंडा अच्छा लगता है मज़े का लगता है इसको करेंगे अच्छा सा यहां पर मिक्स इसको मिक्स करें अच्छा सा और इंज्योई करें लेमन सोड़ा हमारा बनके रेदी है कि यह बहुत ही मज़े का बहुत ही तेस्ती बनता है ठंडा ठंडा आप दिजरूर बनाए ज़रूर क्राइग करें यह सबको बहुत पसंद आता है बच्छों को तो खास तरफ पर यह बहुत पसंद आता है बहुत ही फेवरेट है बच्छोटा तो फ्रेंड आपको मेरी आज की रेसिपी अगर अच्छी लगे हो तो काली वीडियो को लाइक करें शेयर करें चैनल को सब्सक्राइब करें और दौाओं में याद रखें अला हाफीज